नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने चैनल Technical Train में। आज हम सीखेंगे washing machine में है जो कई तरह की प्रॉब्लम आती है, उसमें से एक है ड्रेन की प्रॉब्लम, जिसमें पानी या तो अपने आप निकलता रहता है या स्पिन वाले टब में पानी चला जाता है। अपना ड्रेन स्विच से है जो बंद हो तभी भी उसमें है पानी निकलता रहता है, या इस तरह की प्रॉब्लम आती है, स्पिन वाले मोटर में पानी चला जाता है। तो हम आज हम इसको चेक करेंगे। तो मैं इसमें एक डिब्बा पानी डालता हूँ और ड्रेन स्विच है जो ऑफ कर कर रखा है, मैंने ऑलरेडी ऑफ कर कर रखा है, और ये पाइप है तो इसमें से पानी बाहर निकल जाता है। ये देखिए पूरा का पूरा पानी जो है, जितना भी पानी डाला था पूरा का पूरा पानी बाहर निकल गया है। इस प्रॉब्लम को हम पूरा समझेंगे, बने रहे मेरी video के एंड तक। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो अपने को ड्रेन चालू कर कर पूरा पानी एक बार बाहर निकाल देना है और उसके बाद में अपने चलते हैं washing machine के बैक साइड में। बैक साइड में इस प्रकार का आपको एक कंपार्ट मिला मिलेगा, जिसको अपने को खोल लेना है। मैंने ऑलरेडी खोल कर रख रखा है। इसमें दो मोटर लगी होती है, एक स्पिन मोटर है और एक वॉश मोटर है। और इस प्रकार का आपको एक बैक साइड में कुछ नोजल टाइप मिलेगा जिसमें ऊपर रस्सी लगी हुई रहेगी। तो इसे अपने को धीरे धीरे हल्के हाथ से खोलना रहेगा। तो अपने को इस प्रकार से खोल लेना है और इसके अंदर अपने को कुछ इस प्रकार से एक सफरिंग और एक रबड़ टाइप का मिलेगा। ये देखिए इसमें बहुत ज़्यादा गंदगी आ रखी है, ये देखिए, और इसमें कुछ कचरा भी है। तो मैं इसे पहले कचरे को साफ़ कर लेता हूँ। उसमें पानी डालेंगे, पानी डालने पर ये कचरा है जो पाइप की मदद से बाहर निकल जाएगा और इसको रबड़ को हम अपने को खोल लेना है। इस प्रकार का लॉक है तो अपने को खोल लेना है, बाहर निकाल लेना है। और सफरिंग भी आप चाहो तो चेंज, ज़्यादा ख़राब हो तो चेंज भी कर सकते हैं। तो अपने साफ़ पानी की सहायता से इसे अच्छे से साफ़ कर देंगे, अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। तो मैं इसे जल्दी से साफ़ कर लेता हूँ और इसके बाद में अपने को ये देखिए मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। और अब हम अपने सफरिंग है तो, तो इसको थोड़ा सा खींच कर टाइट कर देते हैं और अब हम इसे वापस फिट करते हैं और उसके बाद में देखते हैं पानी निकल रहा है या नहीं। तो मैंने वापस उसी प्रकार लगा दिया है, लॉक भी लगा दिया है और इसे अच्छे से टाइट कर दिया है। अब हम इसमें पानी डाल कर देखेंगे washing machine में। तो अपना ड्रेन स्विच है जो ऑफ रखना है और मैं एक लीटर पानी डाला है और अब देखते हैं। ये देखिए एकदम क्लियर हो रखा है, कोई भी पानी की एक भी बूंद बाहर नहीं आई है। और जैसे ही हम ड्रेन ऑन करेंगे तो अपना सारा का सारा पानी बाहर आ जाएगा। video अच्छी लगी तो video को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you for watching.